हाई, वेलकम तो मैंचनल, इस बड़ी में सॉल्ट करेंग क्वेशन नमबर 9 और अक्तेंगुलर स्ट्रिप 25 सेंटिमेटर बाई 7 सेंटिमेटर इस रोटेटेड एबाउट दी लाउंकर साइड फाइंड दी वालिम आफ दी सॉलिड दस जनेरेटेड मतलब कि यहां से लेकर यह जो लेंथ है और यहां से लेकर के और यहां तक यह कितना है 25 है और यह जो है यहां से यह आपका जो है 7 सेंटिमेटर है means यहां पर हम दी सकते हैं कि दिस इस ट्वंटी फाइफ और यहां पर कह क्या रहा है कि इसको लांगर साइड के एलॉंग या इबाउट दी लांगर साइड हम इसको रोटेट कर रहे है देखे रोटेट करना और रोल करना दो चीज़े हैं रोटेट करने का मतलब यह है कि किसी एक्सिस के एलॉंग हम इसे रोटेट करना है मतलब कि इसको घुमा रहे है बस तो घुमाने से एक सॉलिड जनरेट हो जाएगा ठीक है इस स्ट्रिप को यदि हम यह वाला जो साइड है इसको हम फिक्स कर दें मतलब एक जगा फिक्स कर दें और इसी के एलॉंग जो है हम रोटेट कर दें यहाँ पर इस वाले ऐसे रोटेट कर दें तो बन जाएगा एक यह सिलिंडर कैसे बनेगा मैं आको दिखा रहा मतलब यह इधर की तरफ आएगा इसको मैं लगभग जितना यह साइज रहेगा उतना ही होगा यह और उसके बाद यह वाली लेंथ और यह मिल जाएगा राइट तो यह जो आपका बना है यह यहाँ से जब रोटेट होगा तो यह ऐसे रोटेट होगा कि यह जा करके ऐसे मिलेगा फिर ऐसे रोटेट होते होते यह आ जाएगा ठीक है मतलब कहने का मतलब यह ही है कि यह रोटेट होकर के ऐसे बन जाएगा इसे होगा फिर यहां भी वही काम होगा ऐसे जाकर के रोटेट होकर के ऐसे बनेगा मतब इसको रोटेट करेंगे ठीक है यह इतना मोटा ही रहेगा ठीक है इसको जब घुमा दिये ऐसे रोटेट कर दिये हर जगा से मतब यह पूरा कम्प्लीट यह एक्सिस है यह वाली यह ज इसको पूरा ऐसे रोटेट कर दिये हैं, रोटेट करेंगे तो ऐसा बन जाएगा, सिलिंडर, ठीक है, और एक होता है, रोलिंग, रोलिंग करने के लिए बोलेगा, तो इस मतलब कि इसी पेपर को मोड देंगे, या फिर जो भी मतलब स्ट्रिप रहेगा, एनिफिंग, ही हो जागा, रेडियास, रेडियास आफ दिस सिलिंडर, तो आप लिख लेंगे, सुलिशन, सिंस, रेडियास, आफ दे, शॉलिद, दस जनरेटेड, यह इक्वाल होगा ब्रेट ओफ, ब्रेट ओफ, ब्रेट ओफ, ब्रेट ओफ, दी रेक्टेंगुलर स्ट्रिप, rectangular strip ओके तो breath कितना है 7 cm मतब radius आपको नुकल गया और height कितना होगा height तो वही होगा 25 cm या लिख लेंगे height of the rectangular strip तो इसकी जो height है वो क्या हो जाएगी 25 cm right तो अब करना क्या है हमें find करना इसका volume तो अब तो volume find हो जाएगा क्योंकि हमें radius मिल गया है और height मिल चुकी है तो volume is called होता है pi r square h is called pi की value होती है 22 by 7 into r की value मतलब कि 7 है और 7 के square करेंगे into height की value तो हाँ पर 25 दिया हुआ है height यहाँ पर हो जाएगा 22 by 7 multiplied by 7 square means 7 multiplied by 7 into 25 7 मुझा 7 7 यह हो जाएगा 7 to the 14 7 to the 14 and 7 to the 14 115 154 multiplied by 25 25 फो जाएगा 100 का 0 10 carry over 25 फाइगा 125 और 135 हो जाएगा 135 का 5 हो जाएगा 13 carry over 25 बाइगा 25 बाइगा 25 and 13 28 and 38 means as I got 3850 centimeter cube centimeter cube okay this is the required volume generated by required volume of the solid generated by rotating this rectangular strip thank you so much for watching bye